करुनाड जन्तेगे, नन्न प्रितिय नमस्कार गडु, बैंगलूरनिय महा जन्तेगे, विशेश्वा नमस्कार गडु, कर्नाट का राजपत पालिगे, इंदु महत्वत दिन भगेवागि दे, राज्य दल्ली हलवारो मुल्भु सवकरिय कलपीशु योजने गडन्नो जावी गोडि सैलो, मन्गे पहर संतोज वागु दित्ते, कर्नाट के राजपाल, स्री थावर्चन जी गहलोत, कर्नाट के जनप्रिय मुख्यमंत्री, स्री बसवराज जी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सयोगी प्रलाज जोसी जी, कर्नाट का सरकार के मंत्री गण, सांसाद और विधाय गण, बैंगलूरू के मेरे सभी भाई और बहनो, नमश्कार, डबल इंजिन सरकार ने, कर्नाट का के तेज विकास का जो भरोसा आपको दिया है, उस भरोसे के, आज हम सभी, एक बार फिर साक्षी बन रहे हैं, आज 27,000 करोड रुपिये से अधिक के प्रोजेक्ट का लोकारपण और स्रिलान्यास हो रहा है, ये प्रोजेक्ट, हायर एजुकेशन, रिसर्ट, स्किल डेवलप्पेंट, हेल्थ, कनेक्टिविटी, ऐसे कई आयामों के साथ, आपकी सेवा के लिए तैयार हो रहे हैं, यानि ये प्रोजेक्ट, इस अफ लिविंग, और इस अफ दूइंग बिजरेश, दोनों को बल देने वाले हैं, भाईयों और बहनों, यहां आने से पहले, मैं इंडियन इंस्टिटुट अफ साइंस और अंबेरकर स्कूल अफ एकोनामिक्स, उस उनिवर्सिटी में सिच्छा, रिसर्च और इनोवेशन को बहुत समझने के लिए, उनके उत्सा को अनुभव करने के लिए, आज मैं उनके बीच में थूँ और नई उर्जा लेकर के निकला हूँ, मैं इन कायरकमों से, जुड़े देश के प्राइवेट सेक्टर की भी भूरी भूरी प्रसाउंसा करता हूँ, अब यहां कनेक्टिविटी सी जुड़े उत्सव को आपके साथ, आपके बीच आ करके, और जो उमंग और उत्साथ से आप लोग बरे हैं, मैं भी आपके साथ इसको सेलिब्रेट कर रहा हूँ, और आप सब जानते हैं, बैंगलोरू का आज का मेरा ये आखरी कारकम है, और इसके बाद मैं सुरू जा रहा हूँ, वहां भी करनाटका की इसी विकास यात्रा को गती देने का भ्यान जारी रहेगा, थोड़ी देर पहले करनाटका में पाँच नेशनल हाइवे प्रोजेक्ट और साथ रेलवे प्रोजेक्ट का सिलान्याद किया गया है, कौकर्ण रेलवे के शत पतीशत बिजली करण के महत्वपूर्ण पढ़ाव के भी हम साक्षी बने हैं, यह सभी प्रोजेक्ट करनाटका के युवाओं, यहां के मध्यमवर्ण, हमारे किसान भाई बहन, हमारे स्रमिक भाई बहन, हमारे उद्यमियों को नई सुवीदा देंगे, नए आउसर देंगे, पूरे करनाटका को इन विकास परियोजनाओं के लिए बहुत-बहुत बधाई, बहुत-बहुत चुपका मनाए, साथियों, बैंगलूरू देश के लाखो युवाओं के लिए, सपनों का शहर बन गया है, बैंगलूरू एक भारत, थ्रेश्ट भारत की भावना का प्रतिभीम्भ है, बैंगलूरू का विकास, लाखों सपनों का विकास है, और इसलिए, बीते आठ वर्षों में, केंद्र सरकार का ये निरंतर प्रयात रहा है, कि बैंगलूरू के सामर्थ को और बढ़ाया जाए, बैंगलूरू में अपने सपने पूरा करने में, जूटे हुए हर साथी का जीवन आशान हो, ट्रैवल टाइम कम हो, आराम दायक हो, लॉजिक्स्टिक कॉस्ट भी कम से कम हो, इसके लिए, डबल इंजिन की सरकार ने निरंतर काम किया है, यही कमिट्मेंट हमें, यहां आज भी देखने को मिल रहा है, साथियों, बैंगलूरू के ओ, ट्राफिक जाम से मुक्ति दिलाने के लिए, रेल, रोड, मेट्रो, अंडर पास, फ्लाइ ओवर, हर संभव, हर संभव माध्यमों का पर डबल इंजिन की सरकार काम कर रही है, बैंगलूरू के जो सबर्बन्स इलाके हैं, इनको भी बहतर कनेक्टिमिटी से जोडने के लिए, हमारी सरकार प्रतिबद्ध है, मुझे बताया गया है, कि बैंगलूरू के आसपास के खेत्रों को, रेल से कनेक्ट करने के लिए, असी के दसक से ही चर्चा चल रही है, चर्चा में 40 साल, अब बताये क्या हाल है, 40 साल चर्चा में गए है, मैं करनाटका के भाईयों बहनों को विश्वाद दिला ने आया हूँ, इन चीजों को साकार करने में, मैं 40 महिने महनत करके, आपके सपनों को पुरा करूंगा, आप जान करके हरान हो जाएंगे, 16 साल तक, ये प्रोजेक्ट फाईलों में लड़ खडाते रहे, मुझे खुशी है कि डबल इंजीरी की सरकार करनाटका की जनता के, बैंगलूरी की जनता के, हर सपने को भी पूरा करने के लिए जीजान से जुटी हुई है, बैंगलूरू सबर्बन रेलवे से, बैंगलूरू की कैपेसिटी के विस्तार में बहुत मदद मिलेगी, यह प्रोजेक्ट बैंगलूरू शहर में ही रहने की मजबूरी को कम करेगा, और मैं बताता हूँ साथियों, अगर 40 साल पहले जो काम करने चाहिए थे, जो काम 40 साल पहले पुरे होने चाहिए थे, आज मुझे वो काम 40 साल के बाद करने की मेरे नसीब में आया है, अगर 40 साल पहले यह चीज़े पुरी होई होते, तो बैंगलूरू पे दबाव न बढ़ता, बैंगलूरू और ठाकत के साथ खिल उड़ता, लेकिन 40 साल यह कम समय नहीं है, लेकिन साथियों आपने मुझे मुझे मोका दिया है, मैं अब समय गवाना नहीं चाहता हूँ, पल पल आपकी सेवा के लिए खपाता रहता हूँ, साथियों आसपास के सेट्रिलाइट टाउन्सिप, सबर्बन और गामी निला के, जब रेल आधारित रैपिट टांजिस सिस्टेम से कनेक्ट हो जाएंगे, तो उसका मल्टिप्लार इफेक्ट होने वाला है, सबर्बन रेलवे की तरह ही, बैंगलूरू रिंग रोड़ भी शहर के कंजेशन को कम करेगा, इच्छे नेशनल हाइवे और आट स्टेज हाइवे को कनेक्ट करेगा, यानि करनाटका के दूसरे हिस्तों में, जाने वाली गाड़ियों की बहुत बड़ी संख्या को, बैंगलूरू रिंग रोड़ शहर में एंट्री की जरूती नहीं पड़ेगी, आप भी जानते हैं, कि निल मंगला से तुमकुरू के बीच का जो ये नेशनल हाइवे है, इसके इद्गीद जादर पर इंडर्स्टीज है, ट्राफिक का एक बहुत बड़ा फ्लो इस रास्ते से पर जाता है, इस हाइवे की सिक्स लेनिंग और तुमकुरू अब वाइपास से इस पूरे क्षेत्र में ट्रावेल और ट्रांस्पूर्ट आसान होगा, इकोनामी एक्टिविटी और बल मिलेगा, डर्मस्थला मंदीर, सूर्य मंदीर और जॉक फॉल्स जैसे, आस्ता और परेटन के हम केंद्रों की कनेक्टिविटी को बहतर करने के लिए जो काम हो रहा है, वो भी टूरिजम के लिए एक नया आउसर बनके आने वाला है, भाई और बेनों, बीते आठ सालों में हमने रेल कनेक्टिविटी के कम्प्लिट ट्रांस्पर्मेशन पर काम किया है, आज रेल में मैं सफर का अनुभाव, आठ साल पहले की तुलना में बिलकुल अलग है, भारतिय रेल अब तेज भी हो रही है, स्वच्छ भी हो रही है, आधुनिक भी हो रही है, सुरक्षित भी हो रही है, और सीटीजन फ्रेंडली भी हो रही है, हमने देश के उन हिस्सों में भी रेल को पहुँचाया है जहां इसके बारे में कभी सोचना भी मुश्किल था करनाटके में भी बीते वर्सों में बारा सो किलोमेटर से अधिक रेल लाइन या तो नई बनाई है या फिर चौड़ी करन हुआ है भार की रेल अब वो सुविदाएं वो माहोल भी देने का प्रयात कर रही हैं जो कभी एरपोर्ट और हवाई यात्रा में ही मिला करती थी भारत रत्न सरा एम विश्वे सर्या उनके नाम पर बैंगलूर में बना आदूनिक रिल्वे स्टेशन भी इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है मुझे बताया गया है कि आज बैंगलूर में लोग इस्टेशन पर जाते हैं जैसे किसी टुरिस्ट डेशन डेस्टेशन पर जाएं वो अजूबा देख रहे हैं उनको देश बदलता हुआ उस रेलिवे स्टेशन के रचना से दिखाई दे रहा है और लोग मुझे बता रह देख लिए कतार लगा के खड़ी हो जाती है कि एक कानाटका का पहला और देश का तीसरा ऐसा आधुनिक रेल्वेस्टेशन है इससे सुभीदाय तो आधुनिक हुई है बैंगलूरू के लिए जादा ट्रेनों का रास्ता भी खुला है बैंगलूरू केंडूर्मेंट और यश्वन्परा जंक्चन को भी आधुनिक बनाने का काम आच्छे शुरू हुआ है साथियों 21 सदी में हम सिर्फ रेल रोड पोर्ट एरपोर्ट तक सिमित नहीं रह सकते बलकि ट्रांसपोर्ट के यह मोड एक दुसरे से कनेक्ट भी हो एक दुसरे को सपोर्ट भी करें ऐसी मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर ध्यान दे रहे हैं इस मल्टी मोडल कनेक्टिविटी वो पी एम गती शक्ती नेशनल मास्टर प्रांच से मदद मिल रही है बैंगलूरू के पास बनने जा रहा मल्टी मोडल लॉजिस्टिक पार्ट इसी विजन का हिस्सा है यह पार्क प स्माइल डिलिवरी बहतर हो और ट्रांस्पोर्स्टेशन की कॉस्ट कम हो गति शक्ति की स्प्रीट से बन रहे ऐसे प्रोजेक्ट हजारों युवाओं को रोजगार भी देंगे आत्म निर्वर भारत के सिंकल्प की सिद्धी को भी गति देंगे बहनों और भाईयों बैंगलूरू की सक्से स्टोरी 21 वी सदी के भारत को आत्मंदिर वर भारत बनाने के लिए प्रेरिक करती है इस शहर में दिखाया है कि एंट्रप्रिनर्शिप को इनोवेशन को प्रामेट सेक्टर को देश के युवाओं को असली सामर्ति दिखाने का अवसार देने से कितना बड़ा प्रभाव प्रदा होता है करोना के समय में बैंगलूर में बैटे हमारे विवाओं ने पूरी दुनिया को संभालने में मदद की है बैंगलूर ने दिखा दिया है कि सरकार अगर सुविधाय दे और नागरी के जिवन में कम से कम दखल दे तो भारत का नवजवान क्या कुछ नहीं कर सकता है देश को कहां से कहां पहुचा सकता है बैंगलूर देश के युवाओं के सपनों का सहर है और इसके पीछे उद्यम शिलता है इनोवेशन है पब्लिक के साथ ही प्राइवेट सेक्टर की सही उप्योगिता है बैंगलूरू उन लोगों को अपना माइंड सेट बदलने की सीख भी देता है बैंगलूरू की ताकत देखिए ये उन लोगों को अपना माइंड सेट बदलने की भी सीख देता है जो अभी भी भारत के प्राइवेट सेक्टर को प्राइवेट एंटर्पाइज को भद्देश शब्दों से उसको संबोधित करते हैं देश की शक्ति को करोरों लोगों के सामर्थ को ये सत्ताबादी मानसिक्ता वाले लोग कम तरांगते हैं जाथियों 21 वे सिद्र का भारत बेर्ट क्रेटर्स जॉब क्रेटर्स का है इनोवेटर्स का है यही दुनिया के सबसे युवादेश के रुपए भारत के असनी ताकत भी है यही हमारी संपदा भी है इस तांकत को प्रमोड करने के लिए जो प्रयाव मिते आट शालों में हुए है उनकी चर्चा तो होती है लेकिन बहुत सीमित दायरे में होती है लेकिन बैंगलूरू जो इस कल्चर को जीता है वहाँ जब मैं आया हूँ तो इसकी विश्त्रित चर्चा करना मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ भाई और भाहनों भारत में खेती के बाद सबसे बड़ा अगर एम्प्लोयर है तो S.M.S.E. सेक्टर है हमारा जो देश के टियर टू, टियर थ्री शहरों की एकोनोमी को बहुत बड़ी ताकत दे रहा है MS.M.E. इस सेक्टर से देश के करोड़ों लोग जुड़े हुए लेकिन हमारे यहां MS.M.E. की परिभासा ही ऐसे रखी गई थी कि अगर वो खूद का विश्तार करना चाहते थे तो उनका नुक्षान होता था इसलिए वो अपने वेंचर को बढ़ा करने के बजाए उसरे छोटे उप्रम के तरब ले जाते थे हमने इस परिभासा को ही बदल दिया ताकि MS.M.E. ग्रोथ की तरफ बढ़े जादा एंप्लोईमेंट बढ़ाए चोटे-चोटे सरकारी प्रोजेक्स में भी ग्लोबल ट्रेडर होने से हमारे MS.M.E. के अउसर बहुत सिमित होते थे हमने 200 करोड रुपिय तक के टेंडर में विदेशी इकाईयों की भागिदारी को समात्त कर दिया यही तो आत्मनिर्वर भारत के प्रती हमारा आत्म विस्वास है केंद्र सरकार के सभी विवागों के लिए 25 प्रतिशत खरीद MS.M.E. से ही करने का भी निर्देश दिया गया है यही नहीं आज गवर्मेंट इमार्केट प्लेस के रुप में MS.M.E. से के लिए देश के हर सरकारी विवाग सरकारी कंपनी डिपार्टमेंट के साथ सीधे ट्रेड करने का आसान माध्यम दिया गया है जेम पर आज 45 लाग से अधिक सेलर्स अपने प्रोड़क्ट और अपनी सर्वीस उपलब्द करा रहे हैं भावी और बहनों भारत के स्टार्ट अप इकोसिस्टिम की भी बहुत चर्चा आजकल हो रही है जिसका बैंगलूरू बहुत बड़ा सेंटर है बीते आठ सालों में देश ने कितना बड़ा काम किया है यह तब समझ में आएगा जब हम अतीत के दसकों को देखेंगे बीते दसकों में देश में कितने बिलियन डॉलर कम्पनिया मनी है आप उंगलियों पर गिन सकते हैं लेकिन पिछले आठ साल में सो से अधीक बिलियन डॉलर कम्पनिया खड़ी हुई है जिसमें हर महिने नई कम्पनिया जूड रही है आठ साल में बने इन इनी कॉंट की वेल्यूएशन आज लगबत देड़ सो अरब डॉलर है यानि की करीब करीब बारा लाग करोड रुपिय है बेस्ट में स्टार्ट अप इको सिस्टिम कैसे बढ़ रहा है ये बताने के लिए मैं आपको एक और आंकड़ा देता हूँ 2014 के बाद पहले 10,000 स्टार्ट अप तक पहुंचने में हमें लगबग 800 दिन लगे थे मैं दिल्ली में आपने मुझे सेवा करने के लिए बिठाया उसकी बात करता हूँ उसके बात की लेकिन हाल में जो 10,000 स्टार्ट अप इसको सिस्टिम में जुड़े हैं वो 200 दिन से भी कम ही जुड़े हैं तभी बीते 8 साल में हम कुछ 100 स्टार्ट अप के बढ़कर आज 70,000 के पढ़ाव को पार कर चुके हैं भाई और बैनों स्टार्ट अप और इनोवेशन का रास्ता आराम का सुविधाका नहीं है और बीते 8 सालों में देश को इस रास्ते पर तेजी से बढ़ने का करास्ता भी आसान नहीं था सुविधाका नहीं था कई फैसले कई रिफॉर्म तात्काली उप्रुट से अपरिये लग सकते हैं लेकिन समय के साथ उन रिफॉर्म का लाब आदेश अनुभव करता है रिफॉर्म का रास्ता ही हमें नए लक्षो नए संकल उकौंप की तरब ले जाता है हमने स्पेस और डिफेंस जैसे हर उस सेक्टर को युवाओं के लिए खोल दिया है जिन में दशकों तक सिर्फ सरकार का एका दिकार था आज हम ड्रोन से लेकर एरक्राप तक हर कटिंग ये टेक्नोलोजिय में भारत के युवाओं को प्रोसाइज कर रहे हैं यहां देश का गवरव इस्त्रो है डियाल्डियों का एक आदूनिक इंफ्रसेक्टर है आज हम देश के युवाओं से कह रहे हैं कि सरकार ने जो वर् प्रोरी प्रेट्फॉर्म दे रही है इनमें देश का युवाँ महनत कर रहा है जो सरकारी कंपनियां है वो भी कंपिट करेगी देश के युवाओं की बनाई कंपनियों के साथ कंपिट करेगी तब ही हम दुनिया के साथ कंपिट कर पाएंगे बरसाब मानना है उपकरम चा का प्रयास का यही मंत्र आजादी के अमर्त काल यानि आने वाले 25 साल में आत्म निर्बर भारत के निर्मान की उर्जा है एक बार फिर सभी करनाट का वासियों को विकास के इन पोजे के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं और बसवराजी के नित्रुतम में हमारा करना मिला कर काम करने के लिए आपके साथ खड़ी हुई है अनेक अनेक शुक्तामनाओं के साथ आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कारा